हमने एक आरडी अकाउंट ओपन किया है और उसमें हमारा जो अमाउंट है पर मंथ का वो है थाउजेंड रुपीज़ की हम पर मंथ थाउजेंड रुपीज़ पे करेंगे। और हमने ये आरडी ओपन की है ट्वेल्व मंथ्स के लिए, यानी वन ईयर के लिए। और इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें बैंक ने बताया है कि वो फाइव परसेंट होगा, फिक्स होगा। तो अब हमें आफ्टर वन ईयर हमारे डेटा के हिसाब से जो रिटर्न मिलेगा वो रिटर्न हमें फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए हम यूज करते हैं FV Function. तो आप इक्वल टू प्रेस करेंगे और लिखेंगे एफ वी, ब्रैकेट करेंगे ओपन। यहाँ पे पहला आर्ग्यूमेंट है रेट, तो रेट आप दे देंगे, ये ईयरली है इसलिए इसको डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, देन कॉमा एन पर देंगे, एन पर मंथ है तो इसको मल्टीप्लाई करने की नीड नहीं है। उसके बाद कॉमा दे देंगे, कॉमा के बाद ये हमसे पूछता है पीएमटी, बट हमारे पास पीएमटी क्या है, कुछ भी नहीं है। तो पीएमटी अगर हम फॉर्मूला में देखें ये एक रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट है, तो जब भी हमें किसी रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट को स्किप करना होता है तो हमें उसकी जगह पे एक कॉमा पुट करना होता है। और अगर कोई ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट जैसे पीवी और टाइप को स्किप करना है तो इसकी जगह कुछ भी देने की नीड नहीं होती है। तो कॉमा देने के बाद हमारा जो कर्सर है वो मूव हो चुका है पीवी पर, तो अब हम पीवी दे देंगे जो हमारे केस में है thousand rupees, then comma type optional है, आप दे या ना दे कोई फर्क नहीं पड़ता है, और आप ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दीजिए। ये इसकी फॉर्मेटिंग चेंज हो रखी है, यहाँ से हम इसको कर लेते हैं जनरल में, तो ये हमारे पास आ गया है one zero five one. I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.